मोनिका सिंह। महाराष्ट्र झारखंड चुनाव पर बीजेपी मुख्यालय में बैठक, NDA नेताओं के साथ थोड़ी देर में ये बैठक होनी है। गृह मंत्री अमित शाह पहुंचे हैं बीजेपी मुख्यालय, निर्मला सीतारमण भी पहुंची है बीजेपी के दफ्तर, चिराग पासवान और किरण रिजिजू भी पहुंचे हैं दफ्तर। बैठक में शामिल होने पहुंचे हैं जयंत चौधरी। तो अपडेट भी साझा करें, जयंत चौधरी देखिए पहुंच चुके हैं बैठक में शामिल होने के लिए। चिराग पासवान, किरण रिजिजू भी दफ्तर पहुंच चुके हैं और निर्मला सीतारमण भी पहुंच गए हैं बीजेपी दफ्तर। अमित शाह भी पहुंच चुके हैं। बैठक थोड़ी देर में शुरू होगी, NDA नेताओं के साथ ये बैठक होगी और बैठक में इस बात को लेकर मंथन होगा, चिंतन होगा, डिस्कशन होगा, चर्चा होगी कि महाराष्ट्र झारखंड में जो चुनाव होने उनमें किस रणनीति के साथ उतरा जाए। देखिए लगातार प्रचार प्रसार जो है वो हम देख रहे हैं। झारखंड में बहुत एक्टिवली भारतीय जनता पार्टी जो है प्रचार प्रसार कर रही है NDA प्रत्याशियों के पक्ष में, और अगर महाराष्ट्र देखें तो महाराष्ट्र को भी साधने की जो कोशिश है वो लगातार की जा रही है। इस बीच NDA की बड़ी बैठक बीजेपी मुख्यालय में थोड़ी देर में ये बैठक होनी है चुनाव को लेकर। ज्यादा इंफॉर्मेशन के लिए हमारे साथ दिल्ली से पीयूष शुक्ला जुड़ चुके हैं हमारे सहयोगी। पीयूष, क्या कुछ जानकारी, बैठक हो रही है, क्या कुछ इस बैठक का है जो है टारगेट रखा गया है या फिर यूं कहे कि इस पर डिस्कशन होगा?
देखिए, दो राज्यों में सबसे पहला टारगेट तो दो राज्यों के चुनाव है, झारखंड और महाराष्ट्र। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और NDA, जो भारतीय जनता पार्टी का मुख्य घटक है, वो मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। तो ऐसे में सभी NDA के घटक साथ रहें और साथ लड़के चुनाव लड़ें, पहला एजेंडा ये है। दूसरा जो एजेंडा है कि वक्फ संशोधन को लेकर NDA लगातार जो है वो एकजुट रहे और एकजुटता उसकी बनी रहे, ये भी एक सबसे बड़ा सवाल है। तो उसको लेकर भी इस बैठक में चर्चा की जाएगी और कहीं ना कहीं विपक्ष को एक मैसेज देने की एक कोशिश इस बैठक के जरिए जरूर करेगी भाजपा, और NDA भी इस बैठक के जरिए कोशिश जरूर करेगा कि कहीं भी जो NDA का गठबंधन है उसमें कोई मतभेद या मनभेद नहीं है। और यही वजह है कि भारतीय जनता पार्टी के मुख्यालय में ये बैठक है, जिसमें आप देख सकते हैं जयंत चौधरी भी हैं, चिराग पासवान भी हैं, मतलब दोनों युवा चेहरे जो NDA के सबसे प्रमुख युवा चेहरों के तौर पर देखे जाते हैं, तो दोनों इस बैठक में मौजूद हैं।
ठीक है, जैसे कि आपने जिक्र किया पीयूष की कहीं ना कहीं विपक्ष को यह संदेश देने की कोशिश की जाएगी कि NDA में कहीं पर भी कोई मतभेद नहीं है, तो क्या ये माने कि बैठक होने के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है की जाएगी, किस तरह से ये संदेश जो है विपक्ष तक पहुंचेगा या फिर महज इस बैठक के जरिए ये संदेश जो है वो दिया जाएगा कि किसी भी तरह से NDA में कहीं पर कोई भी मतभेद नहीं है?
बिल्कुल, इस बैठक के जरिए एक मैसेज देने की कोशिश जरूर की जाएगी और चूंकि इस बैठक में चुनाव को लेकर मंत्रणा होनी है, चुनाव में किस तरह से रणनीति तय करनी है, आगे आने वाले दिनों में जब लोकसभा का सत्र चलेगा तब क्या रणनीति रखनी है, तो तमाम ऐसी बातें हैं। चूंकि लोकसभा सत्र की भी तारीखें जो सूत्र हैं उनके हिसाब से आ गई हैं लगभग, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो हैं वो सामने आती जा रही हैं और चुनाव भी है तो विपक्ष को बैकफुट पे रखने के लिए एक ये रणनीति भी है भारतीय जनता पार्टी की और NDA की, और ये रणनीति काफ़ी कुछ हद तक विपक्ष को जरूर समझ में आएगी।
बिल्कुल। और पीयूष, अगर हम जिक्र करें, देखिए दोनों ही राज्यों में चुनाव होने हैं और दोनों ही राज्य अपने आप में अलग है। हमने कुछ देर पहले देखा कि किस तरह से झारखंड में अलग अलग जगह जो है रैलियां की जा रही है, चाहे हम राजनाथ सिंह की बात कर ले या फिर हम बात कर ले शिवराज सिंह चौहान की। तो अगर हम maharashtra का जिक्र करते हैं तो maharashtra में क्या लगता है, एक बार फिर से हिंदुत्व के मसले पर जो है चुनाव लड़ा जाएगा?
देखिए, maharashtra का जो चुनाव है, हिंदुत्व के अलावा तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों पर इस बार भारतीय जनता पार्टी लड़ती हुई नजर आएगी। खास तौर पर महाआघाड़ी सरकार, जब इसके पहले कांग्रेस और उद्धव शिवसेना का गठबंधन था, उस गठबंधन में चल रही थी, उस दौरान तमाम ऐसे काम हुए थे जिन कामों की maharashtra की जनता ने काफ़ी कुछ विरोध किया था। उस विरोध के स्वर को वापस खड़ा करने की कोशिश जो है इंटरनली वहां पर भारतीय जनता पार्टी कर रही है और कहीं ना कहीं इसका इम्पैक्ट भी होता हुआ दिखाई पड़ेगा। हालांकि अगर मैं बात करूं तो शरद पवार, उद्धव और कांग्रेस की इस गुट ने लोकसभा चुनाव में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी समर्थित NDA गुट को जरूर पछाड़ दिया था, लेकिन अब सवाल है कि विधानसभा में कितना कुछ दम दिखा पाते हैं, ये सबसे बड़ी देखने वाली चीज होगी।
ठीक है पीयूष शुक्ला, तमाम बातचीत जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।